Welcome friend, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम तक में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कंप्यूटर के कुछ इम्पोर्टेंट प्रश्न जो कि आपके UPPCL TG2 के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये टेस्ट नंबर टू है। इससे पहले जो है हमने इसका एक और वीडियो जो है कल अपलोड कर रखा है, तो आप उसे भी जाकर देख सकते हो। तो आपको जो है इन सभी क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन पूछा गया है, निम्न में से कौन सा विकल्प जो है निम्न कथनों की सत्यता का सबसे अच्छा वर्णन करता है, यानी कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। फर्स्ट दिया गया है रैम रोम ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा स्थापित दो मेमोरी सॉफ्टवेयर हैं। तो दूसरा ऑप्शन है ईमेल आईडी में यूजर नेम अधिकतम जो है चौंसठ कैरेक्टर का हो सकता है। तो कौन सा गलत है कौन सा सही आपको बताना है। तो रैम क्या होता है, प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस होता है। रैम और रोम जो है स्टोरेज डिवाइस होता है और रैम का डाटा जो है अगर आपका सिस्टम ऑफ हो जाता है तो वो डिलीट हो जाता है, जबकि रोम का डाटा जो है वो डिलीट नहीं होता है। और दूसरा ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर ईमेल आईडी में यूजर नेम अधिकतम जो है चौंसठ कैरेक्टर का हो सकता है। तो जो यूजर नेम होता है इसको जो है आप अधिकतम जो है चौंसठ कैरेक्टर का बना सकते हैं, जबकि जो है फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर गलत है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन दिया गया है, निम्न में से कौन सा विकल्प निम्न कथनों की सत्यता का सबसे अच्छा वर्णन करता है, यानी कि कौन सा विकल्प जो है सही है और कौन सा यहाँ पर गलत है। पहला ऑप्शन दिया गया है क्या कंप्यूटर शट डाउन करने से जो है सभी प्रोग्राम बंद हो जाते हैं, तो ये यहाँ पर जो है करेक्ट है। दूसरा ऑप्शन है वॉल्यूम कंट्रोल बटन जो होता है जो नोटिफिकेशन एरिया में प्रदर्शित होता है, जो आप जो है कंप्यूटर में वॉल्यूम जो है बढ़ा सकते हैं वो टास्क बार में स्थित होता है। यहाँ पर जो है वॉल्यूम का ऑप्शन दिया गया होता है, तो यहाँ पर ये भी ऑप्शन क्या हो गया, करेक्ट हो गया। इसलिए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व दिया गया है। यहाँ पर निम्न में से कौन सा विकल्प जो है यहाँ पर सत्य है, आपको बताना है। एक्सेल वर्कशीट में सेलेक्ट ऑल का ऑप्शन जो है टूल बार में राइट की तरफ होता है। दूसरा ऑप्शन ये जो ईमेल आईडी आपको दिया गया है यह एक सही ईमेल आईडी है कि नहीं आपको बताना है। तो ये जो है गलत ईमेल आईडी है, क्योंकि जो है किसी भी ईमेल आईडी में आपको जो है स्पेस का ऑप्शन नहीं मिलता है। इसके अलावा जो है डॉट का ऑप्शन वहाँ पर नहीं दिया गया हो, यूजर नेम में आपको जो है डॉट का ऑप्शन नहीं होता है। इसके अलावा जो है किसी भी सिंबल का आप यहाँ पर प्रयोग नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है वो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो है सी, दोनों यहाँ पर जो है गलत है। तो इसलिए जो है ऑप्शन नंबर सी जो है क्वेश्चन नंबर बारह का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेरह यहाँ पर पूछा गया है, निम्न में से कौन सा विकल्प जो है निम्न कथनों की सत्यता का सबसे अच्छा वर्णन करता है, यानी कि आपको बताना है कौन सा सत्य है कौन सा असत्य है। लाइनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो लाइनक्स जो है एक ओपन सोर्स है, यानी कि इसको जो है फ्री ऑफ कॉस्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें जो है आपको किसी भी प्रकार का जो है परचेज नहीं करना पड़ता, यानी कि ये सभी आपको जो है गूगल पर अवेलेबल है। इसको जो है फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड किया जा सकता है। और यहाँ पर जो दूसरा पूछा गया है U S D S S D का जो है पूरा नाम पूछा गया है। तो यहाँ पर जो है फर्स्ट करेक्ट है और दूसरा क्या है इनकरेक्ट है। तो यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन नंबर, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पर सत्य और असत्य बताना है। ट्विटर पर कोई पोस्ट करते समय आप अधिकतम जो है 280 वर्ड लिख सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है यहाँ पर जॉब सर्च करने वाला एप्लीकेशन जो है लिंक्डइन है। तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन क्या है करेक्ट हैं। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह दिया गया है, निम्न में से कौन सा विकल्प जो है कथनों की सत्यता का सबसे अच्छा वर्णन करता है।
ऑप्शन है यहाँ पर सीसी के द्वारा जो है यानी कि कार्बन कॉपी, इसका जो है पूरा नाम होता है कार्बन कॉपी ईमेल में होता है। और दूसरा होता है बीसीसी यानी कि blind core blind carbon copy इसका जो है पूरा नाम होता है। सीसी के द्वारा जो है एक से अधिक लोगों को मेल नहीं भेज सकते हैं। और दूसरा है तो इसके द्वारा जो है एक से अधिक लोगों को मेल भेजा जा सकता है। और फायरवॉल पीसी की रक्षा नहीं करता या पीसी को अनधिकृत पहुंच से बचाता है। तो ये जो है यहाँ पर करेक्ट है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number D. Option number D जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर जो है क्वेश्चन नंबर सोलह को देखेंगे। सोलह आपको बताना है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में सोलह तरह के अंडरलाइन मौजूद हैं। दूसरा ऑप्शन है सबस्क्रिप्ट, इसका उपयोग टेक्स्ट या नंबर को नीचे रखने के लिए किया जाता है। तो एम एस ऑफिस में जो है वर्ड में किस कितने प्रकार के अंडरलाइन मौजूद होते हैं, सोलह तरह के यहाँ पर दिया गया है। जैसे हो गया इटैलिक हो गया, अंडरलाइन हो गया, डबल अंडरलाइन हो गया। तो इस तरह के जो है टोटल यहाँ पर कितने अंडरलाइन मौजूद होते हैं ये आपको बताना है। दूसरा है सबस्क्रिप्ट, यानी एक होता है सुपरस्क्रिप्ट और एक होता है सबस्क्रिप्ट। यानी कि अगर आपको यक्स स्क्वायर लिखना है तो किसका प्रयोग कर, करेंगे और यहाँ पर यक्स टू लिखना है तो किसका प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर बात करते हैं इस क्वेश्चन की। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर ये जो है इसका करेक्ट आंसर है। क्यों? क्योंकि जो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो है सोलह तरह के अंडरलाइन क्या होते हैं, मौजूद होते हैं। और जबकि सब स्क्रिप्ट का प्रयोग जो है नंबर को ऊपर करने के लिए किया जाता है, यानी कि यक्स स्क्वायर लिखना है तो सब स्क्रिप्ट का प्रयोग करेंगे और सुपर स्क्रिप्ट जब करना है तो आपको जो है नंबर नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर है। अब अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर देख सकते हैं अगला क्वेश्चन पूछा गया है, ईमेल द्वारा अटैचमेंट भेजने की अधिकतम सीमा क्या है। ईमेल के माध्यम से आप जो है किसी भी फाइल को या फिर फ़ोटो की फ़ाइल को या फिर पीडीएफ को भेज सकते हैं या फिर फ़ोटो की फ़ाइल को भेज सकते हैं। तो अधिकतम जो है जो फाइल साइज होती है वो कितनी हो सकती है। ईमेल के द्वारा जो है आप व्हाट्सएप में देखे होंगे लगभग जो है 105 एमबी तक जो है आप व्हाट्सएप में भेजते हैं और ईमेल के माध्यम से आप अधिकतम जो है 25 एमबी तक की ही फाइल को क्या कर सकते हैं, भेज सकते हैं। इस, इससे बड़ी जो है फाइल को आप ईमेल के माध्यम से जो है नहीं भेज सकते हैं। तो राइट आंसर है इसका बी ऑप्शन।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में, में अनब्यूटो जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसका जो है जो छुपा हुआ उसमें फाइल है उसको देखने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है, ये आपको बताना है। Shift plus H, control plus H, alt plus H या फिर control plus shift plus H. तो यहाँ पर जो है कंट्रोल प्लस एच का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जब हम फाइल को जो है मिनिमाइज करते हैं तो फाइल जो है कहाँ पर दिखाई देता है? जब फाइल को आप मिनिमाइज कर देते हैं तो फाइल जो है कहाँ पर दिखाई देता है? स्टेटस बार पर, टास्क बार पर, स्क्रॉल बार पर या फिर मेनू बार पर। तो कहाँ पर दिखाई देता है? वो फाइल जो है टास्क बार में दिखाई देता है, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट है। या फाइल कर सकते हैं या फिर आप कर सकते हैं प्रोग्राम। किसी भी ऐप को जो अगर आप कंप्यूटर में मिनिमाइज करते हैं तो कहाँ पर जाता है? टास्क बार में, वहाँ पर शो करता रहता है। सबसे नीचे होता है टास्क बार, तो वहाँ पर शो करता रहता है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 20 आप देख सकते हैं, पूछा गया है निम्न में से कौन सा विकल्प है निम्न कथनों की सबसे अच्छा वर्णन करता है, यानी कि एक्सेल में जो अधिक न्यूनतम जूम होता है वो कितना होता है? दस परसेंट होता है, ये करेक्ट है। MS EXCEL में जो है न्यूनतम जूम कितना होता है? दस परसेंट होता है। और पावर पॉइंट में कितना होता है? पाँच परसेंट होता है, तो यहाँ पर भी दस परसेंट होता है। और ms word में भी यहाँ पर भी दस परसेंट न्यूनतम जूम होता है। जबकि जो है अधिकतम जो है बात करते हैं तो एक्सेल में जो है चार सौ परसेंटेज होता है, पावर पॉइंट में जो है पाँच सौ परसेंटेज होता है और वर्ड में भी अधिकतम जो है पाँच सौ परसेंट जूम होता है। तो यहाँ पर जो है फर्स्ट क्या है सही है, दूसरा क्या है यहाँ पर गलत है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा फर्स्ट सही, फर्स्ट सही दूसरा गलत, यानी कि ए ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कुंजी जो है टॉगल कुंजी नहीं है? कौन सी कुंजी जो है टॉगल कुंजी नहीं है आपको बताना है। Control alt, caps lock, scroll lock, E S C tab की या फिर सभी। कौन सी कुंजी यहाँ पर जो है टॉगल कुंजी नहीं है आपको बताना है।
तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। यहाँ पर जो है कंट्रोल अल्ट जो है कौन सी कुंजी होती है? मॉडिफाई की होती है, मॉडिफाई की यानी कि कॉम्बिनेशन की होती हैं। और यहाँ पर जो है और ये जो कुंजी होती है टॉगल कुंजी होती है, कैप्स लॉक और स्क्रॉल लॉक जो है ये कौन सी कुंजी होती है? टॉगल की होती है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 22, निम्न में से किसने जो है लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को विकसित किया था? लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को जो है किसने विकसित किया है आपको बताना है। तो लिनियस टोरवाल्ड्स या फिर केन थॉम्पसन, डेनिस रिचेल या बिल लेप्स। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, option number A जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है I M E I का जो है पूरा नाम क्या है? I M E I जो है आपने देखा होगा मोबाइल में होता है और मोबाइल में I am I number होता है। तो इसका जो है फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिफाई। तो इक्विपमेंट आइडेंटिटी जो है, आइडेंटिटी जो है इसका पूरा नाम होता है, यानी कि सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। International mobile equipment equipment identity जो है इसका पूरा नाम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 24 दिया गया है। जब हम किसी शब्द के ऊपर जो है लेफ्ट क्लिक करके जो है स्क्रीन के चारों ओर घुमाते हैं तो क्या होता है? किसी शब्द पर जो है आप लेफ्ट साइड में क्लिक करके जो है इसके सारे ऊपर स्क्रॉल करते हैं तो क्या होता है? वो शब्द क्या हो जाता है? सेलेक्ट हो जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है MS EXCEL में सेल कॉलम की डिफ़ॉल्ट जो हाइट होती है वो कितनी होती है? MS EXCEL में कॉलम की सेल की डिफ़ॉल्ट जो हाइट होती है वो कितनी होती है? तो ये वो होती है zero point five four five inches होती है, यानी कि एक ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 25 है। तो यहाँ पर जो है हमने जो है 40 प्लस टेस्ट बना रखे हैं। अगर आप जो है इसको लेते हैं तो आपका जो है कंप्यूटर आसानी के साथ जो है क्वालिफाई हो जाएगा। तो आपको जो है सारे टेस्ट का जो है वीडियो नहीं देखना पड़ेगा, आप सीधे यहाँ पर टेस्ट दे सकते हैं, जिसका लिंक आपको जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ पर जाकर आप वीडियो को टेस्ट को दे सकते हैं। तो आगे के क्वेश्चन जो है हम कल के वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video.